खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़े। तरी कोई स्थिती उस विद्यारती की तरह हो गई है जो इसने केवल एक पार्थ रठा है और किसी भी विशय की परिक्षा हो जाके वही पार्थ जो है वो दोहरा देता है चाहे लोकसभा हो चाहे राजसभा हो धन्यवाद प्रस्तावता राश्टपती के लिए और इनों ने जो है धन्यवाद दे डाला विपक्ष को कि भाई कॉंग्रेसी आपने इतनी गल्तियां करी हैं जिसकी वजासे हम बार-बार चुनाओ जीत रहे हैं वरना जो है भाजपा के पास कोई स्याकरात्मक्त एजेंडा तो है नहीं जिस पर लोग उसको वोट दे और ये कहना कि जो आपने क्या जो है आपकी विजन क्या है आपका रोड मैप क्या है लेकिन वह बात कभी होती नहीं है बलग और सबसे आश्चर जनक बात थी जब उन्होंने कहा कि राजसभा लोकसभा को आगे बढ़ने से रोखती है तो लोकसभा एक मिनिट हो गया है जो कि एक इतने मदमस हाथी को एक मिनिट हो गया है, मैं दुबारा आउंगी जब बहस खोलूँगी आपके पास, मैं संगीत रागी जी का रोक करती हूँ, संगीत रागी जी जो बात यहां पर आश्रतोश भी कह रहे थे, कि भई धन्यवाद विपक्ष को दे रहे थे, ठीक है, मतलब यह वि इतने के पश्चाथ, कि आपने चुनाव जीता है, लेकिन देश का जो मेंडेट है, वो हम लोगों के साथ है, सायद यह मेंडेट साफ नहीं है, प्रधान मंत्री जी उनको बता रहे हैं कि देखिए, आपकी अपनी गलतियां है, कॉंग्रेस पार्टी के अंदर आंतरीक आपके साथ नहीं जाती है, लेकिन उसका बहाना आप दूसरी जगर ढूंट रहे हैं, तो बुराहियां कहीं आपके अंदर है, आपके अंदर है, लेकिन आप आइने की धूल आप हटाने की कोशिस करते हैं, आइने की धूल हटाने से आपके अंदर की बुराहियां ठीक नह में राहूल शक्रवरती करूँ करूगी राहूल शक्रवरती जी कल तक आपकी पार्टी के सांसे चिल ला रहे थे सब एब्यम हटाओ बैलेट पेपर लाओ प्रदानमंसी नरेंदर भोदी ने आज कह दिया कि हार के लिए बाहना ढूंड रहे हैं और ठीक रा फोड़ रहे हैं अपनी गलती सब्कार नहीं कर रहे हैं अब बंद कर देंगे ना यह इब्यम कर आगा आप लोग अधिक रुमाला जी एक बात मैंने तो जो क्या बंद करूँगा या नहीं बंद करूँगा इस पर इस विश्य में टिपने नहीं करूँगा मगर बात तो यह हैं एक चीज़ लिए हार हुआ है हम लोग अगर पधर मंद्री का वादा जो था वो अगर फूरी करते तो ऐसे वालतवशी का तरसे हमको भी आचा लगता जो पधर मंद्री अपना वादा को रखा था रखे हैं मगर प्रॉब्लम ही है जिस तरह से पीप पुलवावा और पुस्ट पुलव करती सर्ते ओं देवर प्रॉब्लम हीए सर्ड एक मिनट ऑगया है राहुल शकरवर्ती नही को आपके पर आ जाएं संबीत्त करा रहतें violent मुसकूरा मैं भी रही हूँ, लेकिन मैं इसलिए मुसकूरा रही हूँ कि प्रधानиях का रहे थे, इस आप ये जनादेश का अपमान है, लेकिन यहाँ पर राहूल शक्र वर्दीज眠 अभी रिकॉर्ड प्ले कर रहे हैं, जो प्रधान है के भाषन से पहले तक विपक्ष बज पॉजिटिविटी और देखिए आज जो युद्ध हुआ है 2019 का लोकतांत्री की युद्ध ये सकरात्मक्ता वर्सिस नाकरात्मक्ता के बीच में आप देखिए सारी चीज सकरात्मक रही भारती जनता पार्टी के साथ और मैं हाथ जोड़के राहुल जी से कहूंगा राहुल पहुत सारी चीजों को देखकर जनता जनारदनौ हाँ पुलवामा के बाद भारत की स्टैंड को भी देखती है नैशनल सेक्यॉरिटी को भी देखती है इन सारे विशियों को समगरता से समझने के बाद बूजने के बाद वो विश्वास करती है अपने नेता के उपर और य तक एक दिन बात नहीं किया, आप रेकॉर्ड उठाके देखिए 14-19 तक EVM खराब, मोदी जी हिटलर है, सारे मंत्री खराब है, देश बिगड़ गया है, देश में सूपर एमर्जनसी लग गया है, इन ही तरह की बातों से ये चुनाव लड़ते रहे, नतीजा आपके सामने है मैं सीधे आशुतोष जी का रुक करूँगी, क्योंकि आशुतोष मिश्रा जी, इन 2019 लोकसभा चुनाव से पहले हमने यहाँ पर संविधान की शपत में, मैंने कितने ऐसे शोस किये, जिसमें हम ये पूछा करते थे साहब, नीती क्या है, नेता कौन है, एजिंडा क्या है, क्या सिर्फ मोदी विरोधी विपक्ष के पास एक मुद्दा है, जवाब क्या होता था, चुनाव में फैसला हो जाएगा, चुनाव हो गया सर, फैसला हो गया, आप लोग अब इस फैसले के बाद भी जब विपक्ष की तरफ से इस तरीके के बोल सुनाई देते हैं, कि ये म अब करी विपक्ष अपनी हार पर शर्मिंदगी छुपाने के लिए इस तरीके के तर्ग गड़ता है, देखे अभी जो श्री चक्रवर्ती ने कहा और जो डॉक्टर पात्रा ने कहा, दोनों बात तर अब ध्यान दीजे, डॉक्टर पात्रा एक ऐसे राजे से आए हैं, जह सबका साथ, सबका विकास नहीं देखा, उनको लगा कि नवीन बाबु जादा सबका साथ, सबका विकास कर रहे हैं, और नैशनल लेवल पे जो चक्रवर्ती साथ कह रहे थे, एक यह हववा बनाया गया, एक हववा बनाया गया कि देश खत्रे में है, और घर में भुसके मा तो वहाँ पे और उसके बाद प्रग्या सिंग ठाकुर तक को यह लोग ले आए जो की गोट से भकते हैं जिनके खिलाब आज तक कोई जो है एक्षन नहीं लिया गया तो यह जो है चुनावी मुद्दे राष्ट्री इस तर पे किस तरह से भटकाए गए यह उसका एक्दम सी बात में इस बात को लेकर दे रहे हैं किस तरीके से विपक्ष की तरफ से EVM का बहाना गड़ा गया क्योंकि आपने ओडिशा की जीत यहां पर गिना दी वो भी तो EVM से हुई है सर बीजेपी हारी ओडिशा में राज्ये के अंदर वो EVM से है है ठीक है ना सर एक मिनिट एक म जीत हुई है एसेंबली में जीत हुई है मगर एक दिन भी आप दिखा दीजिए कोई बयान बाजी जिसमें भारती जनता पार्टी के किसी भी कारेकरता ने कहा हो कि एक कारेकरता ने कहा हो कि हम इसलिए हारे है क्योंकि वहां प्रसाशन जो है वह भारती जनता पार्टी को ह हुआ है और भीजू जनतादल हमसे मात्र तीन प्रतिशत आगे है 42 परसंटेज में तो आप देखिए हम महनत करते हुए 21 से 39 परसंटेज तक आये हैं और अगली बार हम सरकार बनाएंगे ऐसे होता है जी मैं मैं सीधे राहुल चक्रवर्ती का लोग करूंगी बिल्कुल बिल् करें आप लोग तो मेरा मेरा संबीट जी बहुन अच्छी बात कहा जो जंता स्रिफ यह वड चीज़ देखते रहता है जैसे सब्सक्राइब डेवरप्रेंट देखते रहता है क्या काम हुआ देखते रहता है वैसे मैं तो एकदम सिकार कर रहा हूं इस पर मेरा कोई इसमें दोरा नहीं है जनता देखते रहा था। मगथ जिस चीज़ देखना छाहिए था प्रदान मंद्री नरेंद्र मोदी ने दिल खोल कर बात रग दी राज्यसभा में आज तो शिकायत दूर हो गई पर भी आप लोगों को आई ना दिखाया अब अब सब्सक्राइब अगर अगर बंगाल का जिक्र कर रहे हैं तो आपकी सरकार अज़र ममता बेनेट जी से कहिए जान दे कारून लेवस्तापर झाल